बहुत बढ़िया भाई, तेरी बागवानी देख के बड़ा अच्छा लगा। क्या अगर भाई खुट्टे है गड़ रहे हैं।
बोलता है सौ भैंसों में एक होगी, लाख भैंसों में एक भैंस है, ऐसी चुवाई।
हाँ।
अच्छा ऐसी।
नमस्कार पशुपालक साथियों, मैं प्रवीण फौजी आपके अपने YouTube channel Parveen Murrah farm पर आपका स्वागत करता हूँ भाई। दोस्तों आज की वीडियो भाई ढाणी फोगाट से लेकर के आए हैं, जो कि जिला चरखी दादरी में पड़ता है। और भाई के पास जो पशु सेल के लिए है उसकी पूरी डिटेल आप लोगों को बताएंगे। काफ़ी अच्छे रेट का भाई के पास पशुधन है और एक एक डिटेल पूछेंगे कि भाई किस रेट में है, कौन से से ज्ञापन है, कैसे है। लेकिन इससे पहले मैं हर बार की तरह भाई का एड्रेस पता जान लेते हैं ताकि जो भी उनके नंबर पर संपर्क कर सकता है और पशुधन को खरीद सकता है। नमस्कार जी भाई साहब।
नमस्कार,
भाई जी एक बार क्या नाम है अपना, एड्रेस पता बताएं।
मेरा नाम हरीश है और गांव मेरा ढाणी फोगाट है, चरखी दादरी डिस्ट्रिक्ट है, चरखी दादरी से डेढ़ किलोमीटर दूर है।
अच्छा, चरखी दादरी से डेढ़ किलोमीटर पड़ जाता है, ठीक है।
हाँ जी।
और फ़ोन नंबर भाई?
फ़ोन नंबर है मेरा छियासी पिचासी बयासी बत्तीस छियानवे।
तो ये फ़ोन नंबर है भाई का। तो अभी कितनी एज होगी भाई?
मेरी तेईस साल उम्र।
तेईस साल एज, तो बहुत छोटी एज है। अभी पढ़ाई कर रहे हो?
हाँ नहीं, मैं गवर्नमेंट सर्विस में हूँ।
क्या सर्विस करते हो?
मेरी हरियाणा गवर्नमेंट में फायर सर्विस में।
फायर सर्विस में। अच्छी नौकरी है, टाइम पास डेली घर पे आ जाते हो?
हाँ जी, बिल्कुल यहीं दादरी ड्यूटी है।
अच्छा दादरी है ये ले भाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपने।
हाँ
और ऐसा तो बहुत कम लोगों को मिलता है भाई। तो आज जो पशुधन आपने सेल के लिए रखे हैं तो संभालने का टाइम नहीं मिलता इसलिए।
हाँ जी, सेल के लिए। हाँ हाँ, नहीं सेल परचेज का भी काम है, कोई अच्छा पशु ले के आते हैं तो दूध तैयार हो जाता है अच्छा, तो अच्छे पैसे लगे तो बेच भी देते हैं, नहीं तो घर रखने का तो नहीं।
अच्छा, बेच भी देते हैं, ठीक है, नहीं तो घर पे दूध दूध पिए पिए। बहुत बढ़िया भाई।
हाँ जी,
तो ये बात बताएं, जो अभी जो आपने सेल के लिए रखा है पशु, वो कौन से लैक्टेशन का है?
ये दूसरे ब्यांत की है।
दूसरे ब्यात की है।
हाँ खारकी का पता नहीं, खरीदी है मैंने अभी।
तो खरकी ने कितना दूध दिया भाई? खरीदी थी, ठीक है।
हाँ जी,
तो अभी क्या दिन की ब्याई होगी?
अभी होगी सोलह दिन की ब्याई, आज मेले से बंद होगी।
ठीक है। जो दूसरे ब्यात का पशुधन मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। सींगों की क्वालिटी देखें सबसे पहले, बहुत छोटा सींग है, गोल सींग है, और जो फेस है बहुत ही सुंदर फेस, छोटा। और जो आप कलर देख पा रहे हो बिल्कुल ब्लैक कलर है। अभी मैं बराबर से थन दिखाता हूँ आपको। तो थनों की क्वालिटी देखें, बहुत अच्छे थन हैं और थनों का भी साइज बहुत अच्छा है भाई, बराबर थनों का गैप है। अभी पीछे से कवर करके दिखा भाई एक बार। और जो अडर क्वालिटी है बहुत अच्छा, मैं खोल करके भी दिखाऊंगा क्योंकि सेल के लिए है। यानी कि क्या अगर भाई खुट्टे है गड़ रहे हैं, सोलह दिन की ब्याई है। भाई ने बताया कि मेले भी चल रही है और बिल्कुल साफ़ सुथरी पीठ पुट्ठे की क्वालिटी देख सकते हैं, मीडियम हाइट में है और बहुत अच्छा पशुधन है जो भाई ने सेल के लिए रखा है। और ऊपर से आपको मैं जो एक कटड़ी है बताई है भाई ने, ये फीमेल का भी आप लोगों को दिखा देता हूँ क्योंकि काफ़ी साथी होते हैं उनने भाई कटड़ी अच्छी पालते हैं, तो उनके लिए भी ये देखें हाइट ग्रोथ देखें तो काफ़ी अच्छी हाइट ग्रोथ ली है कटड़ी ने भी। और टैल देखें उसकी भी, और मुश्किल से भाई डेढ़ दो इंच की टैल सफ़ेद है, तो यानी कि अच्छा बच्चा है। तो ये कटड़ी है, आप जो भी ख़रीदना चाहते हो तो इसको एक बार खोल करके मैं और दिखा देता हूं ताकि आप लोगों को पता चले। और जैसे इसे झोटी की भी भाई मात्र डेढ़ से दो इंच टैल सफ़ेद है, और यानी कि पूरे के पूरे अच्छे गुणों का यह पशुधन है। और भाई ने सेल के लिए रखा है, इसका रेट भी कवर करेंगे। तो ये देखें भाई, एक बार मैं खोल के दिखा देता हूं ताकि भाई आप लोग इसको आराम से ख़रीद सकते हो, फ़ोन पे भी बातचीत कर सकते हो। अडर क्वालिटी देखें कितने अच्छा अडर क्वालिटी है इस पशुधन का। और जो थनों की जो क्वालिटी भी बहुत एक अच्छी मुर्रा नस्ल की निशानी होती है, वो वो बहुत अच्छी इसने भाई अडर साइज लिया है। और आगे से भी आप देख सकते हो कदकाठी के हिसाब से भी बहुत अच्छी है और सिंगों की बनावट है, बहुत अच्छा गोल जो छोटा सिंग है, यंग जोटी है, सबसे बड़ी बात यह है क्योंकि सेकंड बार ही बच्चा दिया है। और कोई मैं ये कहता हूँ बिल्कुल साधारण पशुपालक है, कोई विशेष जानकारी नहीं है। और ये ये देखें भाई एक बार एक बार फिर दिखा देता हूँ दोबारा बराबर से भी, यानी कि चारों थनों का जो गैप शेप है एक सा है, कोई किसी प्रकार की कहानी सपड़ नहीं है। चुवाई कैसी है भाई इसकी?
चुवाई बिल्कुल फुली चुवाई है, बिल्कुल फुली चुवाई।
बिल्कुल फुल्ली चुवाई है। तो मौके पे दूध कितना है इसका?
दूध है अंकल अभी सोलह से प्लस प्लस है।
सोलह से प्लस है।
हाँ जी बिल्कुल।
तो ये देखें भाई, यानी कि हम बात करें तो 16 केजी दूध तो तैयार है और अगर एक दो केजी और दूध बढ़ा लेती है तो मैं ये कहता हूँ अगर 17 18 18 केजी दूध कर जाती है तो बहुत ज़्यादा दूध हो जाता है, वो भी इस सीज़न में, गर्मी के सीज़न में, जो कि बहुत मुश्किल हो जाता है। अठारह के जी और बताने को चाहे कितना बताते रहो, लेकिन भाई ने ये बताया कि सोलह के जी दूध तैयार है। तो भाई सोलह माने या पंद्रह माने?
सोलह मानो आप।
सोलह है, ठीक है, आपने देखा है, ठीक है।
हाँ जी बिल्कुल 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 पक्का।
तो इसका रेट और बताएं भाई।
रेट है इसका, एक रेट है लेने देना एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये।
तो ये देखें भाई एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये इसका लेने देने वाला रेट बताया है। तो जो भी साथी पशुधन को खरीदना चाहता है भाई के दिए हुए नंबर पर संपर्क कर सकता है। नीचे फीमेल काफ है, बहुत अच्छी कटड़ी है और भाई ये खुद बहुत अच्छी जो मुर्रा का आप देख पा रहे हो भाई, काफ़ी छोटा सींग, पीठ पुट्ठा, क्वालिटी सारी की सारी अच्छी लिए।
खाने पीने खाने खाने पीने की इतनी अच्छी है, गेहूं का दलिया और बिनौले की खल डालते हैं।
करने पड़ने की भी दो चीज़ डालते हो, ठीक है।
हाँ जी बिल्कुल।
तो
और बिल्कुल नरम चुवाई है, चाहे चार बंदे बैठ के चारों थन पकड़ पकड़ के निकाल लो, बिल्कुल पैर नहीं उठाएगी।
अच्छा, तो कटड़ी वगैरह कौन से उसकी है भाई?
ये गांव में ही था एक बुल, उसके उससे इसकी माँ क्रॉस करवाई थी।
कितने दिन की होगी कटड़ी हो?
ये बीस महीने की होगी।
तो 20 महीने की कटड़ी आप ये भी देख सकते हो भाई, बहुत अच्छी कटड़ी है। छोटा सींग है और ब्लैक टेल है, पीछे का सींग है, अभी पंचायती जोटे का रिजल्ट है। थन देखें, अगर आप आते ही अंदर घुसोगे, घर में आओगे तो आपको एक चीज़ दिखाई देगी कि 20 महीने की जोटी के थनों की बनावट देखें तो मैंने भाई से पता कराया तो ये बताया कि भाई इसकी जो माँ थी वो भी अच्छे दूध की थी और उसकी भी जो अडर क्वालिटी थी काफ़ी अच्छी थी। तो ये भी सेल के लिए रखा है।
नहीं अभी इसको तो ब्रीडिंग के लिए कर रखी है, इसकी माँ भी इसकी नानी भी सब ब्रीडिंग के लिए है तो।
अच्छा, तो कितना दूध था इसकी माँ का भाई?
हाँ जी। इसकी माँ के इक्कीस किलो दूध था
21 किलो दूध था। तो और कोई बिक्री खातर है?
और ये झोटी है अभी ज़्यादा बिक्री के लिए तो नहीं है, बाकी पैसे लगे तो दे देंगे, नहीं तो
ये जोटी है तो ये, अच्छा अच्छा, पैसे लगेंगे तो दे देंगे। तो ये देखें भाई, ये कौन से ब्यात में भी आएगी अभी?
ये दूसरे ब्यांत में भी आएगी।
दूसरे बार भी आएगी। तो ये देखें भाई, सींग देखें, बहुत अच्छा सींग है और ये भी क्वालिटी का पशुधन है। मैं ये कहता हूँ जब ब्यात पे आएगा तो बहुत अच्छा निकल के आएगा। और थने पे ये पता चलता है कि जो इसकी चुवाई दुआई बहुत मस्त होगी। चुवाई कैसी रही?
बिल्कुल चुवाई तो ये लगा लो, कोई बोलता है सौ भैंसों में एक होगी, लाख भैंसों में एक भैंस है, ऐसी चुवाई है,
हाँ, अच्छा, ऐसी चुवाई है कि लाख भैंसों में एक मिले।
एक भैंस।
ठीक है तो खरकी ने कितना दूध दिया भाई ओरिजिनल?
खार की का इसका साढ़े चौदह पंद्रह किलो दूध था, दो दांत थी ये जब।
साढ़े चौदह पंद्रह किलो दूध, दो दांत ने। तो ये देखें भाई, साढ़े चौदह पंद्रह किलो दूध है, ये बताने वाला बीस किलो दूध नहीं है, साढ़े चौदह पंद्रह किलो फ़र्स्ट टाइमर के बहुत अच्छा हो जाता है। एक बार पीछे से थन दिखा देते हैं, अभी थन खोलना शुरू करे हैं, जो कि इसका ब्याने का बहुत टाइम बताया भाई ने। कितना टाइम है भाई?
इसके पच्चीस छब्बीस दिन रह गए।
पच्चीस छब्बीस दिन यानी कि महीना बाकी है। तो ये सेल अगर जाए इसके पैसे लगेंगे तो सेल कर दोगे। तो ये देखें भाई, मेरे को तो ये पशुधन भी बहुत अच्छा क्वालिटी का लगा है। लंबे टाइट देखें, बहुत अच्छी लंबी पतली गर्दन और थनों की क्वालिटी, ऊपर से पीठ पुट्ठा, हाइट, यानी कि सुपर। और आपको दिखने में ये फ़र्स्ट टाइमर नज़र आती होगी, लेकिन अब की बार ये दूसरी बार बच्चा देगी, मैं ये आपको ये बता देता हूँ, जो कि इसने क्योंकि छोटी उम्र में ही दो दांत नहीं ये ब्यागी थी और साढ़े चौदह पंद्रह किलो दूध इसने भाई के नॉर्मल घर पे निकाला है। तो भाई ने यही बताया कि भाई अगर पैसे लगेंगे तो ठीक ठाक इसको सेल भी कर देंगे। तो अब की बार ज्ञापन कौन से से करा है इसको?
ये सरकारी सीमन से ही है सर।
सरकारी सीमन से करा है एच एल डी से। और खुद ये कटड़ी कौन से सीमन की कोई पता हो?
नहीं पता, कुछ भी नहीं पता
कोई पता नहीं। ठीक है तो इसका रेट बता दे भाई।
इसका। अभी बेचने की तो सलाह कम है, इसको अच्छा दूध तैयार हो जाएगा तब बेचने की सलाह है।
अच्छा दूध तैयार कर कितना दूध तैयार हो जाएगा?
बाकी दूध कम से कम बता रहे हैं अठारह किलो,
कम से कम अठारह किलो दूध देगी दूसरे ब्यात में।
कम से कम अठारह किलो।
तो अगर जब पैसे लग जाएं बगैर ब्याई के भी लग जाएं तो आज के रेट बता दे भाई।
आज का इसका भी एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये है।
एक लाख पैंसठ हजार रुपये। तो ये देखें भाई, एक लाख पैंसठ हजार रुपये रेट रखा भाई ने। और देखो घर में पेड़ पौधों का भी शौक होना चाहिए, इतना अच्छा आम का पेड़ लगा रखा है। और भाई ने मैंने आते ही ये पूछा, फल भी काफ़ी अच्छा आया है। और जिस तरह से सुंदर मकान भाई ने बना है उसी तरफ से मैं ये कहूँगा सुंदर सुंदर पेड़ बहुत लगाए हैं। पीछे की तरफ भी भाई का बहुत अच्छा एरिया है, आपका ही है भाई ये?
हाँ जी बिल्कुल।
तो ये पीछे भी मैं ये एक बार दिखा देता हूँ, क्योंकि पेड़ पौधे काफ़ी अच्छे हैं। जामुन का पेड़ भी देखें, बिल्कुल भाई ने भाई बहुत अच्छा जामुन का पेड़, यानी कि हर आदमी को पेड़ लगाना चाहिए, मैं तो यही कहूँगा। और फलदार वो लगाएं तो और भी अच्छा है। तो ये देखें भाई पीछे का कितना अच्छा आप लोगों का भी दिल करेगा। ये देखें जामुन के पेड़, ऊपर से ये नज़दीक जो ज्वार भी बो रखी है, ये नींबू का पेड़ है, मौसमी का, खिन्नू का पेड़ है।
ये किन किन्नू का पेड़ है।
ठीक है, बहुत बढ़िया भाई, तेरी बागवानी देख के बड़ा अच्छा लगा। तो एक बार एड्रेस पता और दोहरा दे भाई,
एड्रेस गांव ढाणी फोगाट, जिला चरखी दादरी, दादरी से डेढ़ दो किलोमीटर दूर है।
फोन नंबर भाई।
फ़ोन नंबर है छियासी पिचासी बयासी बत्तीस छियानवे।
बत्तीस हरीश, ठीक है, धन्यवाद भाई।
नाम हरीश।
रोड के ऊपर ही है आपका मकान, तो ये कोई भी इधर से दादरी से ढाणी की फोगाट की तरफ चलेगा, पातावास महाराणा की तरफ चलेगा, तो रोड के ऊपर ही आपका मकान है, लेफ्ट साइड में।
रोड के ऊपर मकान है। हाँ जी, रोड के ऊपर ही मकान है, गांव पहला ही।
ठीक है, धन्यवाद, thank you.